दोस्तों, अटल आवासीय विद्यालय में कक्षा छः के लिए एडमिशन शुरू हो चुके हैं, लेकिन ऐसे बहुत से लोग हैं जिनको इस बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं है कि एडमिशन लेने के लिए आवेदन ऑनलाइन करना होगा या ऑफलाइन करना होगा। इसके अलावा एडमिशन लेने के लिए फॉर्म कहाँ पर मिलेगा और फॉर्म को किस तरह से फिल करना है और फिल करते समय कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लगाने हैं। तो इस वीडियो में हम अटल आवासीय विद्यालय में प्रवेश लेने के बारे में संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं। इसलिए यदि आप अपने बच्चों का अटल आवासीय विद्यालय में एडमिशन कराना चाहते हैं तो आप यह वीडियो शुरू से लेकर अंत तक ज़रूर देखें। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, अटल आवासीय विद्यालय में एडमिशन देने के लिए एक प्रवेश परीक्षा का आयोजन किया जाएगा और जो बच्चे इस प्रवेश परीक्षा में पास होंगे केवल उन्हीं बच्चों का इन विद्यालयों में एडमिशन हो पाएगा। इसलिए यदि आप अपने बच्चों का अटल आवासीय विद्यालय में एडमिशन कराना चाहते हैं तो, तो सबसे पहले आपको प्रवेश परीक्षा के लिए आवेदन करना होगा और इस प्रवेश परीक्षा का आवेदन ऑनलाइन नहीं होगा, केवल ऑफलाइन ही होगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि प्रवेश परीक्षा के लिए आवेदन फॉर्म कहाँ से मिलेंगे। तो प्रवेश परीक्षा के आवेदन फॉर्म आपके अपने शहर के श्रम विभाग कार्यालय से प्राप्त होंगे और आवेदन फॉर्म को भरने के बाद में उसी कार्यालय में जमा करना होगा और जब आप जमा करेंगे उसके बाद प्रवेश पत्र मिलेगा और प्रवेश पत्र मिलने के बाद में प्रवेश परीक्षा होगी। तो अब आगे बात करते हैं कि प्रवेश परीक्षा के फॉर्म कब से मिलना शुरू होंगे और इनको जमा करने की अंतिम तिथि क्या है। तो प्रवेश परीक्षा के फॉर्म अलग-अलग शहरों में अलग-अलग डेट से मिलना शुरू हो रहे हैं और इसी तरीके से जमा करने की अंतिम तिथि भी सभी शहरों की अलग-अलग ही है। इसलिए यदि आप फॉर्म लेना चाहते हैं तो आप अपने शहर के श्रम विभाग कार्यालय जा कर के वहाँ फॉर्म लेने की और, और जमा करने की अंतिम तिथि के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। अब इसके आगे बात करते हैं कि फॉर्म को किस तरीके से भरा जाएगा। दोस्तों, स्क्रीन में एक आवेदन पत्र दिखाया गया है और इस आवेदन पत्र में सबसे पहले ज़िले का नाम लिखना है, उसके बाद में अभ्यर्थी का नाम हिंदी में लिखना है, दूसरे नंबर पर अभ्यर्थी का नाम इंग्लिश में कैपिटल लेटर में लिखना है और तीसरे नंबर में अभ्यर्थी का वर्तमान पत्राचार का पता लिखना है और चौथे नंबर पर अभ्यर्थी का स्थायी पता लिखना है। पाँचवें नंबर पर अभ्यर्थी की जन्मतिथि अंकों में लिखनी है और छठवें नंबर पर अभ्यर्थी की जन्मतिथि शब्दों में लिखनी है। इसके बाद सातवें नंबर में अभ्यर्थी का वर्ग श्रमिक है या अनाथ है, इस पर टिक करना है। इसके बाद आठवें नंबर में अभ्यर्थी की श्रेणी है जिसमें लड़का या लड़की।
अनारक्षित, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति या अन्य पिछड़ा वर्ग है तो उस पर आपको टिक करना है। नवें नंबर में विकलांगता यदि कोई है तो उस पर टिक करना है और दसवें नंबर में पहचान चिन्ह लिखना है। ग्यारहवें नंबर में राष्ट्रीयता और बारहवें नंबर पर धर्म लिखना है। इसके बाद में अभ्यर्थी की माता और अभिभावक का विवरण लिखना है। तो पहला कॉलम दिया हुआ माता के लिए नाम लिखना है हिंदी में और इंग्लिश में नाम लिखना है। उसके बाद में मोबाइल नंबर लिखना है। और दूसरे नंबर में है अभ्यर्थी के पिता का विवरण लिखना है, जो सबसे पहले हिंदी में और उसके बाद में अंग्रेजी के कैपिटल लेटर में लिखना है और मोबाइल नंबर लिखना है। तेरहवें नंबर में श्रमिक श्रेणी के छात्र हेतु सूचना, जिसमें कि अभ्यर्थी की माता या पिता का श्रमिक पंजीयन संख्या लिखनी है। उसके बाद में पंजीयन तिथि लिखनी है। फिर श्रमिक पंजीयन के नवीनीकरण की अद्यतन तिथि लिखनी है कि यानी कि labour card का कब तक नवीनीकरण है और आगे कब इसका नवीनीकरण कराया जाना है, इसके बारे में स्थिति लिखनी है। इसके बाद में चौदहवें नंबर में अभ्यर्थी के विद्यालय का विवरण, जहां वह कक्षा पाँच उत्तीर्ण कर चुका है, यानी कि जिस विद्यालय से छात्र ने कक्षा पाँच पास किया है उसके बारे में पूरा विवरण लिखना है। तो सबसे पहले विद्यालय का नाम, उसके बाद ब्लॉक का नाम, जनपद का नाम, विद्यालय का you dice code. आप you dice code के बारे में अपने विद्यालय से पता कर सकते हैं। इसके बाद है कक्षा पाँच में प्रवेश की तिथि और कक्षा पाँच उत्तीर्ण करने की तिथि, यानी पास करने की तिथि। इसके बाद है विद्यालय का नाम व पता जहां अंतिम शिक्षा प्राप्त की है और वर्तमान विद्यालय में प्रवेश संख्या। प्रवेश संख्या भी विद्यालय से मिल जाएगी। इसके बाद में पंद्रहवें नंबर में है परीक्षा का माध्यम चिन्हित करें। आप हिंदी में परीक्षा देंगे या इंग्लिश में परीक्षा देंगे, इसके बारे में आपको टिक करना है। और इसके बाद में अभ्यर्थी के हस्ताक्षर होंगे और इसके नीचे माता या पिता को हस्ताक्षर करने हैं। इसके बाद में इस फॉर्म के साथ में कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लगाए जाने हैं इसके बारे में लिखा हुआ है। सबसे पहला है पंजीकृत निर्माण श्रमिक का पंजीयन प्रमाण पत्र की स्वप्रमाणित छाया प्रति, यानी कि labour card की फोटोकॉपी यहाँ पर लगानी है। दूसरे नंबर में अभ्यर्थी की कक्षा पाँच की अंक तालिका, यानी कि कक्षा पाँच पास करने की मार्कशीट यहाँ पर लगानी है। और तीसरे नंबर में है आरक्षण श्रेणी के अभ्यर्थियों के लिए जाति प्रमाण पत्र की स्वप्रमाणित छाया प्रति। चौथे नंबर में है दिव्यांग अभ्यर्थियों के लिए दिव्यांगता प्रमाण पत्र लगाना पड़ेगा। और पाँचवें नंबर में है अभ्यर्थी की जन्म तिथि सत्यापन हेतु उपयुक्त प्रमाण पत्र की स्वप्रमाणित छाया प्रति, यानी कि जन्म तिथि के लिए आप जन्म प्रमाण पत्र या फिर कक्षा पाँच की टीसी आप लगा सकते हैं।
इस तरह से इस फॉर्म के साथ में ये पांच डॉक्यूमेंट लगा करके आप इस फॉर्म को जमा कर सकते हैं। जब आप फॉर्म जमा करेंगे तो आपको एक रसीद मिलेगी और वो रसीद आपको सुरक्षित रखनी है और इसके बाद में लेबर ऑफिस में बताया जाएगा कि आपको प्रवेश पत्र कब से मिलना शुरू होगा। तो जब प्रवेश पत्र मिलना शुरू होगा आप उस दिन जा कर के प्रवेश पत्र ले सकते हैं और प्रवेश पत्र में कहाँ पर प्रवेश परीक्षा होगी इसके बारे में पूरी डिटेल लिखी होगी और इस तरह से आप प्रवेश परीक्षा में सम्मिलित हो सकते हैं। इसके आगे के वीडियो में हम बात करेंगे कि परीक्षा किस तरह से होगी और किस तरह के प्रश्न पूछे जाएंगे और इसके साथ ही एक पूरे सैंपल पेपर का डिस्कशन भी करेंगे कि कौन-कौन से प्रश्न, किस तरह के प्रश्न और कितने प्रश्न आ सकते हैं। तो उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।